पढ़े उसके लिए
कोई अगर छत्तीसगढ़ी भाषा में पढ़ना चाहे तो?
उसकी भी तैयारी हम लोग कर रहे हैं।
हाँ।
अब तो जो अंग्रेज जो छत्तीसगढ़ी भाषा में जो MA वगैरह कर लिए हैं, तो अभी जो भर्ती चल रही है उसमें हमारी आ, बच्चे आए थे जो MA कर रहे हैं या पीएचडी कर रहे हैं, उन्होंने कहा था कि हम लोगों की नौकरी क्या होगा, तो अंग्रेज जो छत्तीसगढ़ी भाषा में जो उन्होंने डिग्री हासिल कर ली उनको भी नौकरी सर, शासकीय नौकरी में उसका प्रावधान हम लोग कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हरे कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका CGPSC VYAPAM में। तो आप लोगों ने देखा कि मुख्यमंत्री जी ने MA जो संस्कृत किए हैं या संस्कृत में जो भी ग्रेजुएशन किए हैं या डिग्रीधारी है, उनके लिए अब जो है असिस्टेंट प्रोफेसर और भर्ती जो है सरकारी नौकरी का प्रयास कर रही है सरकार, इस प्रकार से सीएम ने दावा किया है। अब अच्छी खबर है कि चलिए उनकी भर्ती सबसे पहले आएगी CGPSC की वेबसाइट पे, इस प्रकार से उन्होंने कहा भी है भेंट मुलाकात कार्यक्रम में। रही बात दूसरी कि कल जो है विश्व आदिवासी दिवस है और विश्व आदिवासी दिवस के उपलक्ष्य में मुख्यमंत्री जी सरगुजा संभाग और बस्तर संभाग का दौरा करेंगे और वहां कुछ सौगातें देंगे। फिलहाल सौगात एक तरफ मिल रही तो दूसरी तरफ 110 याचिकाएं किसी एक भर्ती पर, मेरे ख्याल से छत्तीसगढ़ में ऐसा पहला केस होगा जिसमें किसी एक भर्ती पर इतनी सारी याचिकाएं लगी हुई और लगभग इसमें कई हजार स्टूडेंट का भविष्य दांव पर टिका हुआ है। दूसरी तरफ ये जो भर्ती है जिसका नाम है पुलिस भर्ती, सब इंस्पेक्टर भर्ती, ये भर्ती जो है लगभग 2018 में निकली थी और जिसका परीक्षा परिणाम बोल सकते हैं साक्षात्कार 17 अगस्त से प्रारंभ हो रहा है। अब देखिएगा ये भर्ती अपनी पूर्णता की ओर है, लेकिन इस भर्ती पर इतने सारे अनियमितताओं के आरोप लग रहे हैं कि यहाँ पे सरकार पर कहीं ना कहीं प्रेशराइज हो रहा है और वो 110 याचिकाएं अभ्यर्थीगण लगा चुके हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें कौन-कौन सी याचिकाएं लगी है तो देखिए अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग अनियमितताएं हैं। लाइन से हम बात करें सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे आज के नवभारत पेपर में छपा है, यहाँ पे बताया गया कि मुख्य न्यायाधीश से लंबित याचिकाओं पर जल्द सुनवाई का आग्रह कर रहे हैं। भर्ती परीक्षा का अंतिम चरण साक्षात्कार 17 अगस्त से प्रारंभ होगा। बताया गया है कि राजपत्र में प्रकाशित भर्ती नियमों की अनदेखी सहित कई अनियमितताएं व गड़बड़ियों के आरोप लग रहे हैं। पीड़ित अभ्यर्थियों का आरोप है कि राजपत्र के अनुरूप भर्ती प्रक्रिया नहीं अपनाई जा रही है, जिनसे उनका भविष्य खतरे में पड़ गया है। इसको लेकर लगभग उच्च न्यायालय में 110 याचिकाएं लगाई गई है। अभ्यर्थियों ने छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को पत्र लिखकर सब इंस्पेक्टर भर्ती पर संबंधित लंबित याचिकाओं को जल्द से जल्द सुनवाई करने का एक आवेदन दिया है, क्योंकि उनकी जो बोल सकते हैं इंटरव्यू है, साक्षात्कार है, वो 17 अगस्त से है। बताया गया है कि प्लाटून कमांडर की सूची में 367 महिलाएं, जबकि प्लाटून कमांडर की भर्ती नियम में लिखा है कि इस पर महिला की भर्ती नहीं की जाएगी। तब किस प्रकार से यहाँ पे 367 महिलाओं को चुन लिया गया है। ये अपने में एक बहुत ही आ, बोल सकते हैं युवाओं को चकित करने वाला मामला है कि किस प्रकार से ऐसा किया गया, क्यों, क्या रीजन थी कि महिलाओं को लिया गया है। यहाँ पे बताया गया है कि भर्ती नियम के अनुसार भूतपूर्व सैनिकों के लिए विज्ञापित पदों का 10 प्रतिशत व विभागीय कर्मचारियों के 5 प्रतिशत आरक्षित था, जिसे समस्त व प्रभाव प्रभागवार जारी करके नियम का उल्लंघन किया गया है। तो ये भी एक मतलब नियमों की गड़बड़ियां यहाँ पे सामने आई हैं। बताया जा रहा है कि सूची में 120 अभ्यर्थियों को दो बार गिना गया, मतलब नियमानुसार अंतिम समान अंक पाने वाले सभी अभ्यर्थियों को शामिल किया जाना था। प्रारंभिक लिखित परीक्षा परिणाम में इस नियम का पालन तो किया गया, लेकिन पुलिस विभाग द्वारा जारी मुख्य लिखित परीक्षा में परिणाम उक्त नियम का पालन नहीं किया गया। पुलिस विभाग द्वारा जारी मुख्य लिखित परीक्षा परिणाम 120 अभ्यर्थियों को दो बार गिना गया, जिससे 120 और अभ्यर्थी सफल होने से वंचित रह गए। सीधी सी बात यह है। और परीक्षा परिणाम की पारदर्शिता का पर भी जो है प्रश्न चिन्ह लगाए गए हैं, जहां पे याचिकाकर्ता का कहना है कि VYAPAM द्वारा जो लिया गया था एग्जाम तो उन्हीं को ही रिजल्ट जारी करना था, क्योंकि वो जब रिजल्ट जारी करते तो अपना अंतिम उत्तर देते जिसमें बताता है कि कौन सा उत्तर उन्होंने विलोपित किया है, कौन सा उत्तर उन्होंने सही लिया है, इस प्रकार से। अब यहाँ पे बताया गया है कि 2000 से 2500 अभ्यर्थी परीक्षा से बाहर हो गए हैं। इस चक्कर में इतनी सारी उल्लंघन, नियम का जो उल्लंघन हो रहा था, जिसकी वजह से यहाँ पे जो लगभग 2000 से 2500 अभ्यर्थी करीबन करीबन बाहर हो चुके हैं, जो उनके भविष्य के साथ खतरा हो रहा है। दूसरी तरफ यहाँ पे इसी के मामले में एक गंभीर आरोप लगाते हुए जो यहाँ पे एक पूर्व मंत्री कहे, कहना चाहिए, पूर्व मंत्री थे, बोल, बोल सकते स्वास्थ्य मंत्री भी थे, और यहाँ पे उन्होंने आरोप भी लगाया है, जैसे कि आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, भर्ती परीक्षाओं में सरकार की विश्वसनीयता संदेह के घेरे में। यहाँ बताया गया कि शासकीय पदों पर भर्ती की जाने वाली प्रतियोगी परीक्षा को की विश्वसनीयता को लेकर बार-बार उंगली उठ रही है। प्रतिभागी चयन प्रक्रिया को दोषपूर्ण करार देते हुए सरकार की नीयत पर सवाल खड़े कर रहे हैं। ये बात है कि अगर उल्लंघन हुआ है और अगर गड़बड़ियां हुई हैं तो उसे जल्द से जल्द ठीक करना होगा, नहीं तो लगभग हजारों की संख्या में जो बेरोजगार युवा है उनकी जो बोल सकते हैं भविष्य जो है वो अधर में है। तो कहीं ना कहीं चाहे वो कोर्ट से अभ्यर्थी लंबित मांग कर रहे हैं या शासन से जो है वो गुहार लगा रहे हैं कि भैया इस पर जितनी भी गड़बड़ी हुई है उसको एक बार ठीक से सुन लीजिए और उसके बाद फिर आपका फैसला करिए। इस प्रकार से कहीं ना कहीं जो शासन के ऊपर जो है और प्रशासन के ऊपर अभ्यर्थी अपना बोल सकते हैं एक गुहार लगा रहे हैं। अब देखने वाली बात है कि आगे क्या होता है, लेकिन जो भी होगा फिलहाल यहाँ पे उन अभ्यर्थियों के लिए ये जो समय है बहुत ही कठिन गुजर रहा होगा, जो एकदम पास से बाहर हुए हैं। अब देखने वाली बात है आगे क्या होता है। फिलहाल वीडियो यहीं तक। वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोग तक शेयर, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।